अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज मैं आपके लिए दोबारा से एक ज़ीरो टू सिक्स मंथ बेबी के लिए स्वेटर बुनना सिखा रही हूँ। तो ये मैंने सेवेंटी थ्री स्टिचेस लिए और ये सिक्स रोज़ मैंने उल्टी उल्टी बुन ली हैं। तो ये तीन लाइनें आ गई हैं गार्टर स्टिच की और इधर मैंने बट, बटन होल भी ये बना लिया एक। तो ये तो आप को मैं सिखा चुकी हूँ। तो अगर जिसको नहीं पता तो वो जाके मेरे चैनल पे देख ले तो वहाँ मैंने ये सब सिखाया हुआ है। तो आज फिर शुरू करते हैं यहाँ से। पहला स्टिच जो है हम सीधा स्लिप करेंगे धागा आगे करके। तो हम सात स्टिचेस जो हैं, सेवन स्टिचेस, वो उल्टे उल्टे बुन लेंगे। चार, पाँच, छ और ये सात। इसके बाद हम वही पत्तों वाला डिज़ाइन डालेंगे जो मैंने ग्रीन स्वेटर पे डाला था। आपने अगर रील मेरी देखी है, मैंने इस पे यूट्यूब पे डिज़ाइन नहीं डाला था, तो बहुत से लोगों की फरमाइश पे मैं वो डिज़ाइन जो है सिर्फ ऊपर वाला जो डिज़ाइन है वो डाल रही हूँ, तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। तो ये जो डिज़ाइन की रो वन है उस पे हम जो है राइट साइड पे जो मैंने अभी स्टिचेस बुन लिए हैं, स्लिप वन और सिक्स पी सिक्स, ये उल्टे छः बुन लिए हैं। उसके बाद हम दो सीधे, फिर धागा आगे और धागा उसको बल दे के, फिर एक सीधा, फिर बल दे के, फिर दो सीधे और एक उल्टा, ठीक है। ये धागा आगे करके हम उल्टा बुनेंगे। तो ये जो है हम आ, हर उसके बाद पी वन के बाद फिर के टू से शुरू करेंगे और फिर ये बुनते जाएंगे। ये हमारा पत्तों वाला डिज़ाइन बनेगा। तो आइए फिर हम ये शुरू करते हैं रो वन से। ये हमारी रो वन होगी, वो सिक्स रोज़ जो हैं वो अलग थी, तो ये रो वन है। अब हम धागा पीछे करेंगे और दो सीधे बुनेंगे। ये दो सीधे बुन लिए। अब धागा आगे, फिर एक, फिर एक सीधा बुनेंगे यूं, फिर धागा आगे, फिर दो सीधे बुन लेंगे। इधर भी हमने दो सीधे बुने थे, ठीक है। बीच में बल आया, फिर एक सीधा बुना, फिर बल आया, अब दो हम सीधे बुन लेंगे।
ये हमने दो सीधे बुन लिए बल के बाद। अब हम धागा आगे करेंगे और एक उल्टा बुन लेंगे। तो ये हमारा पहला सेट कंप्लीट हो गया। ये सात स्टिचेस के बाद हमने दो सीधे, एक बल, एक सीधा, एक बल और दो सीधे और एक उल्टा धागा आगे करके। अब हम फिर धागा पीछे करेंगे, ये एक सेट हो गया, ये एक डिज़ाइन है। फिर दो सीधे बुनेंगे, फिर धागा आगे, फिर एक सीधा, फिर धागा आगे, फिर दो सीधे और फिर एक धागा आगे करके उल्टा। ये दूसरा सेट हो गया। इस तरह हमारे ये टेन पत्ते बनेंगे, जो लीव्स जो लीव्स हैं वो टेन बनेंगी, ठीक है। उसके बाद फिर हमारे ये जो खाने हैं, हमारे पट्टी के ये सात खाने हम इधर से बुन लेंगे। ये हम गले से स्टार्ट कर रहे हैं, जैसे मैं पहले करती होती हूँ, तो टॉप से नीचे हम जाएंगे डाउन, ठीक है। तो अब फिर हमने उल्टा बुन लिया था, फिर एक दफ़ा बता देती हूँ, दो सीधे, धागा आगे, एक सीधा, फिर धागा आगे, फिर दो सीधे, फिर धागा आगे करके एक उल्टा बुन लेंगे। तो इस तरह ये तीन सेट हमारे कंप्लीट हो गए हैं। तो अब मैं लास्ट पे आती हूँ। तो लास्ट पे जो हमारे स्टिचेस होंगे वो ट्वेल्व होंगे पट्टी समेत। तो वहाँ आके फिर मैं एक दफ़ा आपको बताती हूँ। ये हमारे ट्वेल्व स्टिचेस रह गए हैं। अब हम, ये मैंने लास्ट उल्टा बुना था, अब हम दो सीधे बुनेंगे। ये लास्ट डिज़ाइन है हमारा इस रो का। दो सीधे बुन लिए, धागा आगे, एक सीधा, फिर धागा आगे, फिर दो सीधे। इसके बाद हमने सात उल्टे बुन लेने हैं जो हमारे पट्टी के हैं। ये सेवन उल्टे बुन लिए। इस तरह ये हमारी रो कंप्लीट हो गई। अब हम दूसरी साइड पे आएंगे, रॉन्ग साइड पे, यानी उल्टी साइड पे। तो यहाँ जो है हम सारी जो रो है वो उल्टी बुनेंगे, ठीक है। ये सारी की सारी उल्टी आएगी। पट्टी के स्टिचेस भी चूँकि उल्टे हैं, पहला हम सीधा स्लिप करके धागा आगे करके तो ये सारी उल्टी बुनेंगे।
रो टू हमने उल्टी उल्टी सिलाई बुन ली है, ये वाली यहाँ से ये बुन लिए। अब जो है आगे रो थ्री आ गई है। रो थ्री में पहला स्लिप करके छः हम पट्टी के उल्टे बुनेंगे, उसके बाद फिर सीधे तीन, फिर यान यार्न आगे यानी धागा आगे, फिर एक सीधा, फिर धागा आगे और फिर सीधे तीन बुनेंगे और फिर आखिरी धागा उल्टा कर, आगे करके उल्टा बुनेंगे। ठीक है, ये रिपीट होगा आखिरी जो है पट्टी के जो सात और बाकी जो खाने होंगे स्टिचेस वो होंगे। ठीक है, यहाँ पे हमारे जो स्टिचेस हैं वो 93 हो गए थे। ये जब हम हमारी ये सेकंड रो ख़त्म हुई है तो अब थर्ड रो पे हम जो है दोबारा से हमारी फिर खाने बढ़ जाएंगे और ये ट्वेंटी स्टिचेस बढ़ जाते हैं एक रो में हमारी। तो अब हम जब बुनेंगे तो हमारे फिर 113 हो जाएंगे। तो आइए ये फिर मैं आपको एक दफ़ा बुन के दिखा देती हूँ। पहला सीधा स्लिप किया और फिर छः हम उल्टे बुन लेंगे इस पट्टी के, जो टोटल सात हैं, चार और दो छः और एक सात, ये सेवन स्टिचेस हो गए। अब हम धागा पीछे करेंगे और हम तीन जो है वो सीधे बुनेंगे। ये तीन हमारे सीधे हो गए। अब धागा आगे करेंगे, जो बीच वाला हम एक उल्टा सीधा बुनते हैं वो धागा आगे करके सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे करेंगे और फिर तीन सीधे बुन लेंगे और फिर धागा आगे करेंगे तो ये उल्टा बुन लेंगे जो हमारा उल्टा स्टिच है। अब दोबारा से धागा पीछे करके दोबारा से तीन सीधे, फिर ये अकेला जो सीधा हम बुनते हैं धागा आगे करके वो आ गया, फिर ये अगले तीन सीधे हम बुन लेंगे। तो ये इसी तरह रो जो है हमारी पूरी होगी और आखिर पे वही जो है तकरीबन हमारे फोर्टीन स्टिचेस होंगे जो हम जिस पे हमारा डिज़ाइन सेट होगा। तो वो आखिर पे हम जो एक खाना वैसे उल्टा बुनते होते हैं ना, वो यहाँ नहीं बुनते, यहाँ सात इकट्ठे हम उल्टे बुन देते हैं और उल्टी सिलाई फिर रॉन्ग उल्टी साइड से सारी उल्टी होगी। ठीक है, अब मैंने रो फोर बुन ली है, जो रॉन्ग साइड वाली हमारी उल्टी सिलाई थी, वो बुन के मैं सीधी सिलाई पे आ गई हूँ। अब हम रो फाइव बुनेंगे। रो फाइव में ये देखें, स्लिप वन सिक्स पी सिक्स यानी उल्टे छः बुनेंगे, फिर चार सीधे बुनेंगे, फिर धागा आगे, फिर एक सीधा बुनेंगे, फिर धागा आगे और फिर चार सीधे और एक उल्टा। ठीक है, इसी तरह ये पूरी सिलाई रिपीट होके तो यहाँ हमारे स्टिचेस जो हैं उल्टी सिलाई बुन के तो 133 हो जाएंगे। ठीक है, तो आइए मैं आपको ये बताती हूँ बुन के। ये हम पहला स्लिप करेंगे सीधा और फिर हम पट्टी के छः उल्टे बुन लेंगे। ये मैंने सर्कुलर नीडल पे डाल दिया है, स्टिचेस ज़्यादा हो गए थे। ये जो है तीन तीन छः और एक सात। अब हम धागा आगे करके तो अब हम चार सीधे बुनेंगे। ठीक है, एक दो तीन और ये चार। अब ये जो अकेला हम सीधा बुनते हैं धागा आगे करके वो आ गया है। या आपने ध्यान रखना है तो आपको कोई मुश्किल नहीं होगी। धागा आगे करके फिर हम चार सीधे बुन लेंगे, दो तीन और ये चार। अब धागा आगे करके हम ये जो उल्टा बुनते बुनते आ रहे हैं इसको उल्टा बुन लेंगे। फिर धागा आगे करके, धागा पीछे करके फिर हम चार बन बुनेंगे सीधा, एक दो तीन और ये चार। और धागा आगे करके हम एक जो हमारा सीधा है उसको हम बुन लेंगे, फिर धागा आगे करके फिर चार सीधे बुन लेंगे। इस तरह ये हमारी जो जाली पड़ रही है, दो दो खाने हर उस लीव के साथ हमारे बढ़ रहे हैं। दो तीन चार और ये हमारा उल्टा स्टिच। तो इस तरह हमारे हमने दो सेट बना लिए हैं। ठीक है, ये एक लीव बनना शुरू हो गया, ये दूसरा। इसी तरह हम पूरी सिलाई करके ये हमारे पट्टी के स्टिचेस बुन के तो फिर हम उल्टी सिलाई पूरी बुन लेंगे। तो ये जो है सिक्स रो बुनी जाएगी। अब मैं सेवन्थ रो पे आपको दोबारा से बताऊंगी तो तब मिल।
तो दोस्तों, अब जो है मैंने सिक्स रो सारी उल्टी बुन ली है और यहाँ हमारे thirty three one thirty three stitches हो गए हैं, यानी एक सौ तैंतीस। अब रो सेवन बुनेंगे। रो सेवन में पहला स्लिप करके उसी तरह छः हम पट्टी के उल्टे बुनेंगे और उसके बाद हम सीधे पाँच बुनेंगे। पहले हमने रो फोर में चार बुने थे, अब हम रो सेवन में पाँच सीधे, धागा आगे एक सीधा, धागा आगे पाँच सीधे और फिर धागा आगे करके एक उल्टा, और ये रो जो है पूरी रिपीट होगी। तो आइए मैं आपको ये दिखा देती हूँ बुन के। ये ये जो है मैं इधर आ चुकी हूँ अब सीधी रो पे। तो पहला हम स्लिप करेंगे सीधा, धागा आगे करके हम उल्टे बुनेंगे, सात छः उल्टे बुनेंगे। एक तो स्लिप कर लिया था, टोटल हमारे सात पट्टी के हैं। तीन दो पाँच छः और ये सात, ये सात हो गए। अब जो है धागा पीछे करके हम पांच सीधे बुनेंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच। ये पांच हमने सीधे बुने और उसके बाद हमारा जो दरमियान में हम एक सीधा बुनते हैं वो आ चुका है। धागा आगे करके हम उसे सीधा बुन लेंगे, फिर धागा आगे, फिर पांच सीधे बुनेंगे, दो तीन चार, ये पांच। अब धागा आगे करके हमारा ये जो उल्टा चला आ रहा है इसको हम उल्टा बुन लेंगे। फिर पांच सीधे, मैं एक दफ़ा फिर बता देती हूँ, ये पांच सीधे हो गए हमारे ये, और धागा आगे दरमियान वाला सीधा सीधा बुन लेंगे, धागा आगे, और फिर पांच सीधे, दो तीन चार पाँच, और धागा आगे करके एक उल्टा बुन लेंगे। तो इस तरह हमारे ये देखें लीव्स बन रहे हैं साथ साथ, ये ये एक लीव, ये दूसरा, और ये टेन लीव बनेंगे। अब हम ये सेवन रो इसी तरह पूरी बुन, बुनेंगे। ये वाली सेवन रो जो है हमारी इसी तरह पूरी होगी। तो उल्टी सिलाई बुन के सारी उल्टी बुनेंगे, जो रॉन्ग साइड होगी रो एट, वो फिर स्टिचेस हमारे 153 हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद रो नाइन पे फिर मैं आपको दोबारा मिलती हूँ।
दोस्तों, अब मैंने एट रो बुन ली है सारी उल्टी और 153 स्टिचेस हो गए हैं। अब रो नाइन बुनूँगी, जिसमें पहला स्लिप करके सीधा छः उल्टे बुनूँगी और फिर सीधे छः बुन के धागा आगे, एक सीधा धागा आगे छः सीधे और फिर धागा आगे एक उल्टा। ये इस जो रो है ये पूरी रिपीट होगी। तो मैं आपको थोड़ा सा उनके दिखा देती हूँ। उसके बाद रो टेन जो है वो उल्टी सारी बुन के तो हमारे स्टिचेस हो जाएंगे 173। तो आइए मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। उम्मीद है आपको डिज़ाइन जो है वो पूरा समझ आ गया होगा कि ये किस तरह से पत्ता बनना है। सीधा हम स्लिप करेंगे पहला, फिर पट्टी के छः उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। टोटल हमारे सात हो गए पहला स्लिप करके। अच्छा, अब धागा आगे करके पीछे करके तो हम बुनेंगे छः सीधे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः बुन के तो ये देखिए, ये हमारा जो अकेला हम सीधा बुनते हैं धागा आगे करके वो आ गया है। इसको हम सीधा बुन लेंगे, फिर धागा आगे और फिर हम छः सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और धागा आगे करके ये हमारा उल्टा आ गया। तो इस तरह से ये हमारी पूरी सिलाई इसी तरह जाएगी। तो हमारे स्टिचेस ट्वेंटी फिर और बढ़ के तो ये वन सेवेंटी थ्री हो जाएंगे। तो हमें ज़ीरो टू सिक्स मंथ के लिए इतनी स्टिचेस चाहिए। तो अब हम इनको लीव्स को क्लोज़ करेंगे। तो वो मैं अब आपको अगली सिलाई पे यानी रॉन्ग साइड बुन के सीधी सिलाई पे आऊँगी तो फिर मैं आपको बताती हूँ कि वो कैसे बुननी है। तो फ्रेंड्स, हमने टेन राउंड्स बुन लिए थे ये वाले।
टेन राउंड्स हमारे पूरे हो गए थे यहाँ से। तो अब हमारा हमने इस पत्ते को क्लोज़ करना है। तो अलेवन राउंड से हम इसको क्लोज़ करना शुरू करेंगे। तो ये पहला स्लिप करके छः वही हम पट्टी के बुनेंगे। उसके बाद धागा जो है बल दे के तो फिर दो इकट्ठे बुनेंगे सीधे और फिर उसी तरह बैक लूप से होते हुए हम बैक लूप से बुनेंगे और फिर ग्यारह सीधे बुन के फिर दो आ, सीधे बुनेंगे फिर धागा बल दे के फिर हम जो है एक उल्टा बुनेंगे। तो आइए ये हम बुनते हैं। ये जो है हमारा एक लीव देख लें, एक लीव का मैं आपको समझाती हूँ कि ये लीव जो है यहाँ से शुरू हुआ था और यूँ गया था। अब ये वापस क्लोज़ होगा, यूँ क्लोज़ करेंगे इसको। तो उसके लिए अब हमें बुनना है और वो हमारा डिज़ाइन आ जाएगा। पहला सीधा स्लिप करके तो बाकी हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। ये हमारे सात पट्टी के पूरे हो गए। अब जो है हमने धागा हमारा आगे है, लेकिन हमने इसको बल दे के तो पीछे ले जाना है, यानी एक बल बीच में आएगा और फिर हम दो इकट्ठे बुनेंगे। दो इकट्ठे कैसे बुनेंगे कि ये जो है हम यूँ उतार के इसको यूँ लाएँगे सिलाई पे सीधा उतार के और बैक लूप से हम दो इकट्ठे बुनेंगे। इस तरह जो हमने ये दो इकट्ठे बुने हैं उसकी जगह जो एक कम हो गया था वो इस जाली की वजह से, इस इस बल की वजह से हमारा पूरा हो गया है और ये इस तरह से हमारा सेट हो गया। अब हम बाकी जो है सीधे बुन लेंगे, ग्यारह सीधे बुनेंगे हम, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारह। अब हमारे ये दो सीधे बचे हैं, इनको हम इकट्ठा बुनेंगे, ये वाला यूं ही सीधा बुन लेंगे जैसे हम बुनते हैं सीधे इकट्ठे। और फिर अब हमारा धागा पीछे है तो हम इसको इस तरह से ला के इसको धागे को इस तरह से ला के तो इसको उल्टा बुन लेंगे, जो हमारा उल्टा स्टिच है। ये हो गया। अब जो है हमने उल्टा बुन लिया था। अब जो नेक्स्ट हमारा लीव है, हमने फिर वही रिपीट करना है डिज़ाइन। तो इसको भी हमने यूँ बल देना है धागे को और जो ये शुरू के दो हमने सीधे इकट्ठे बुनने हैं, उसको हम उतार के सीधे पहले वाले को यूँ सिलाई पे चढ़ाएँगे और बैक से फिर बुन लेंगे। तो इस तरह हमारा जो बल है वो बीच में आ गया है। तो इस तरह हम फिर वो ग्यारह सीधे बुन लेंगे। ये हमारे सीधे ग्यारह बुने गए, ग्यारह सीधे बुन के। तो आखिरी जो हमारे दो सीधे हैं उनको हम इकट्ठा बुनेंगे। ये हमारे आगे सीधे दो, ये दो सीधे बुन लिए और फिर धागा यूँ बल दे के तो हम ये उल्टा बुन लेंगे। तो ये सिलाई जो है पूरी एंड तक हमारी इसी तरह चलेगी और उल्टी सिलाई जो है वो हम सारी उल्टी बुनेंगे जैसे हम पहले बुनते आए हैं। अब मैंने ये उल्टी सिलाई भी बुन ली है, ठीक है, रो ट्वेल्व।